बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर पटना में महागठबंधन की ओर से प्रतिरोध मार्च निकाला गया है। राजद, कांग्रेस और वामदल समेत सभी विपक्षी दलों के वरीय नेता और कार्यकर्ता सड़क पर उतर गए हैं। वह Nitish सरकार के विरोध में नारेबाजी कर रहे हैं। इंडी गठबंधन के नेताओं ने कहा कि बिहार में अपराधियों बेखौफ हो गए हैं, लोग सुरक्षित नहीं हैं, पुलिस क्राइम कंट्रोल नहीं कर पा रही है। लगातार हो रहे वारदात से लोग सहमे हुए हैं। सीएम nitishkumar बढ़ते अपराध पर अंकुश नहीं लगा पा रहे हैं। राजद, कांग्रेस और वामदल के नेता व कार्यकर्ता आयकर गोलबंद पर इकट्ठा हुए और जमकर नारेबाजी करने लगे। सभी नेता राजभवन की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन पटना पुलिस ने इन्हें रोक लिया। इसके बाद नेताओं ने बिहार सरकार के विरोध में जमकर नारे लगाए। राजद के मुख्य प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। अपराधियों के तांडव से बिहार कराह रहा है। अपराधी राज बिहार में कायम है। इसके खिलाफ ही महागठबंधन का हल्ला बोल हो रहा है। हम लोग आज प्रतिरोध मार्च पर निकले हैं। हम लोग सड़क से सड़क तक सरकार को घेरेंगे। अब एनडीए से बिहार नहीं संभल रहा है। nitishkumar को कुर्सी का त्याग कर देना चाहिए। तेजस्वी यादव अब मुख्यमंत्री बनेंगे। बिहार में क्राइम कंट्रोल होगा, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, बिहार का विकास होगा, जनता खुशहाल रहेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।